घर पे बने हुए मसालों की बात ही अलग होती है। घर पे अगर एक बार बना लिया ना तो आपको ये स्वाद कभी भूले भुलाएगा नहीं। आज हम बनाएंगे बहुत ही बेहतरीन sambar masala और साथ में सांभर भी बनाएंगे। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है।
Hello friends, welcome back my channel. मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले हम sambar masala बनाएंगे। तो sambar masala बनाने के लिए मैंने मिर्ची ले ली है। ये कम तीखी वाली मिर्ची है, आप चाहें तो कश्मीरी रेड चिली भी ले सकते हैं। उसमें जो होता है ना कलर बहुत ही अच्छा आता है और तीखा कम रहता है। तो मैंने यहाँ पे पंद्रह से बीस और जो लाल मिर्ची ले ली है। साथ में हम लेंगे जीरा। तो मैंने एक चम्मच भर के जीरा ले लिया है, जो हम तड़के में यूज़ करते हैं वही जीरा लेना है एक चम्मच भर के। और उसी चम्मच से हम भर के लेंगे सरसों के दाने। आप चाहें तो पीली वाली सरसों होती है वो भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे काली वाली सरसों एक चम्मच भर के ली है। और एक छोटी चम्मच काली मिर्च लेंगे। और ये चम्मच से मेजरमेंट करके बनाइएगा। मसाले की क्वांटिटी मेजरमेंट से बनाएंगे तो मसाले बहुत ही अच्छे बनेंगे। ज़्यादा कम होगा तो मसाले की थोड़ा सा फ्लेवर, थोड़ा किसी भी मसाले का जो फ्लेवर है ज़्यादा आएगा। तो यहाँ पर मसाले का क्वांटिटी का ध्यान रखिएगा। एक छोटी चम्मच मैंने ले लिया है मेथी दाना। और इसी के साथ हम लेंगे, जिस चम्मच से मैंने जीरा लिया था उसी चम्मच से मैंने तीन चम्मच धनिया ले लिया है। और एक छोटी चम्मच लिया है साबुत उड़द की दाल। और साथ में हम ले लेंगे चावल। चावल एकदम थोड़ा सा लेंगे, ज़्यादा नहीं लेना, एक छोटी चम्मच ही लेना है। और ये हमारा जो मसाले हैं उसके बेस है, तो ये चीज़ें ज़रूर ऐड कीजिएगा, मसाले बहुत ही अच्छे बन के तैयार होंगे। साथ में हम डालेंगे चना दाल। तो मैंने यहाँ पर ले लिया एक चम्मच, बड़े वाले चम्मच से चना दाल ले लिया है। अब देखिए सारे मसाले इस तरीके से ही लीजिएगा। साथ में हम डाल देंगे कड़ी पत्ता। तो मैंने एक मुट्ठी भर के कड़ी पत्ता ले लिया, ये थोड़े से सूखे हुए हैं, आप फ्रेश भी ले सकते हैं। साथ में हम डालेंगे हींग और हल्दी, तो वो हम बाद में ऐड करेंगे। पहले हमें क्या करना है, इन मसालों को भून लेना है। तो एक पैन लेंगे और पहले जो छोटे मसाले हैं, खड़े मसाले, उसे हम भून लेंगे। पैन को गर्म कीजिए और लगातार चलाते हुए मसालों को भून लेना है। कम आंच पे ही भूनना है, तेज़ आंच पे मसालों मत भूनिएगा, नहीं तो जल जाएंगे। बस मसाले की जो नमी होती है वो हमें ख़त्म कर लेना है, ताकि आसानी से ये पीस जाए और मसाले भी हमारे लंबे टाइम तक रह सकें। तो यहाँ पर आपको लगातार चलाते हुए भून लेना है। जैसे मसाले भूनना स्टार्ट करेंगे ना तो उसमें चटकने की आवाज़ आएगी। देखिए सरसों के दाने इस तरीके से चटक रहे हैं, मसाले हमारे अच्छी तरीके से भुन गए हैं, खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। साथ में हम कड़ी पत्ता डाल देंगे। देखिए कड़ी पत्ता जो है पहले से ही मैंने धो के साफ़ करके रखा है और ये सूखे हुए हैं, तो मैंने इसी के साथ डाल दिया है। अगर फ्रेश ले रहे हैं तो उसे थोड़ी देर ज़्यादा आपको पैन में डाल के भूनना होगा। जब ये सारी चीज़ें भुन जाए उसके बाद हम सूखी लाल मिर्ची डाल देंगे और इसे भी हम थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। और हल्की आंच पे ही भूनिएगा, तेज़ आंच पे मत भूनिएगा। लगातार चलाते हुए तो मिर्ची को हमें ज़्यादा नहीं सेकना, कलर बिल्कुल भी चेंज मत होने दीजिएगा। कलर चेंज होगा तो मिर्ची काली पड़ जाएगी और मसाले का कलर भी काला ही आएगा। तो देखिए मिर्ची को भी सेक लिया है, तो चलिए इसे हम निकाल लेते हैं। और इन मसालों को एक प्लेट में निकाल के थोड़ा देर ठंडा होने दीजिएगा। जब ठंडा हो जाएगा तब हम इसे पीसेंगे।
तो मसाले को मैंने थोड़ी देर के लिए इस तरीके से खुले में ही छोड़ दिया है और ठंडा हो गया है। अब हम क्या करेंगे, जो पैन है ना थोड़ा सा गर्म है तो इसी पैन में हम डालेंगे हल्दी। एक छोटी चम्मच हल्दी लिया है और यहाँ पे दो चुटकी भर के हींग लिया है। तो इसे भी हम थोड़ा सा गर्म करके डालेंगे ताकि जो मसाले में है ना नमी की कोई गुंजाइश ना हो। टोटली ऑप्शनल है, आप कच्चा भी डाल सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा आप इसे सेक के डालेंगे तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। तो मसाले अच्छी तरीके से जो है ना ठंडे हो गए हैं, अब हम थोड़ा थोड़ा करके पीस लेंगे। तो जो बड़े मसाले हैं ना वो हम पहले पीस लेंगे, जैसे मिर्ची है, कड़ी पत्ता है, तो इसे हम पहले एक बार हल्का सा दरदरा कर लेते हैं, उसके बाद हम जो सारे मसाले हैं उसे भी हम डाल के पीस लेंगे। इस तरीके से थोड़ा थोड़ा करके पीसेंगे तो मसाले अच्छे से एकदम फाइन पाउडर बन के तैयार होगा। एक बार में ज़्यादा डाल देंगे तो थोड़ी सी पीसने में प्रॉब्लम आएगी, क्योंकि हमें इसे सूखा ही पीसना है। अब इसमें हम डाल देंगे आधी छोटी चम्मच नमक। नमक बहुत ज़रूरी है, इससे मसाले आपके लंबे टाइम तक सही रहेंगे, इसमें कीड़े नहीं लगेंगे। और देखिए मसाले अच्छी तरीके से पिस गए हैं, एकदम फाइन पाउडर बन के तैयार हो गया है। आप चाहें तो इसे छान भी सकते हैं, बट मैं यहाँ पे छानूँगी नहीं। अब इसे पीसने के बाद तुरंत इसे डब्बे में मत डालिएगा, क्योंकि जब हम मिक्सी को चलाते हैं तो थोड़ा सा गर्म हो जाता है, तो थोड़ा सा ठंडा होने दीजिएगा। उसके बाद एयर टाइट डब्बे में बंद करके रख दीजिएगा। बिना फ्रिज के भी लंबे टाइम तक ये मसाला आप यूज़ में ले सकते हैं। और देखिए बढ़िया सा हमारा sambar masala बन के तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं बारीक पीस के तैयार हुआ है। तो sambar masala तो बना लिया, अब सांभर बनाएंगे तो उसके लिए मैंने यहाँ पे अरहर की दाल को भिगो के रख दिया था, अच्छे से वॉश कर लिया है और एक छोटी कटोरी भर के मैंने अरहर की दाल ली है। साथ में हम पानी डालेंगे। यहाँ पे दो कप पानी लेना है, आप गिलास से लेंगे तो एक गिलास भर के ले लीजिएगा, क्योंकि सांभर जो होता है थोड़ा सा पतला ही मैं बनाऊंगी और एकदम इजी तरीका है, आप झटपट बना के तैयार कर सकते हैं। साथ में हमें ढेर सारी सब्जियां ले लेनी, जो सब्जी आपको पसंद हो वो ले लीजिए। मैंने गाजर टमाटर लिया है, कच्चा केला लिया है और येलो वाली पंपकिन ली है, ग्रीन वाली पंपकिन ली है। साथ में हम हल्दी डालेंगे थोड़ा सा और थोड़ा सा नमक डालेंगे, थोड़ी सी लाल मिर्ची। और मिर्ची मैंने थोड़ी ही कम, बहुत कम ली है। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद हो तो यहाँ पे मिर्ची थोड़ा सा ज़्यादा भी ले सकते हैं। इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और कुकर को बंद करके हमें दो से तीन सीटी आने तक पका लेना है। ये वाला सांभर की रेसिपी आपको बहुत ही आसान लगेगा। कभी भी आपको झटपट सांभर बनाना हो तो इस तरीके से आप बना के देखिएगा, बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाता है और आपको टेस्ट एकदम बाज़ार जैसा ही आएगा, जैसे बाज़ार में मिलते हैं ना उस तरीके से। तो चलिए इसे ढक्कन बंद कर दिया है और इसे दो से तीन सीटी आने तक पकने देते हैं। और देखिए जो दाल है, सब्जी है, सारी अच्छी तरीके से पक गई है। जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए, इसकी गैस निकल जाए, तभी आप इसे ओपन कीजिएगा। और ये देखिए बढ़िया सा सारी सब्जियां पक गई है। मुझे इसी तरीके से ही पकाना था। अब हम क्या करेंगे, इसे थोड़ा सा हम मथ देंगे। जो दाल बिलोने वाली रई होती है ना, उससे हम इसे थोड़ा सा मथ लेना है। आप चाहे तो सब्जियों को ऐसी खड़े खड़े ही रखिए, आपको नहीं पसंद तो आप चाहते हैं कि सांभर जब आप खाएँ तो मुंह में सब्जियां एकदम बड़े बड़े पीसेस में आए, तो आप इस तरीके से इसे मथिएगा नहीं, बिना मथे भी बना सकते हैं। बट आप इस तरीके से बना के देखिएगा, बहुत ही अच्छा बन के तैयार होगा। तो जितनी सब्जियां डाली थी उसे थोड़ा सा मैश कर लिया है। अब तड़का लगाएंगे तो तड़का के लिए मैंने यहाँ पे पैन ले लिया है। पैन में डालेंगे सरसों का तेल।
दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डालिएगा और जब तेल गर्म हो जाए उसके बाद इसमें हम डाल देंगे सरसों के दाने और जीरा। और यहाँ पे जो सांभर है मैं बिना प्याज लहसुन के बना रही हूँ, तो आप इजीली कभी भी इसे बना सकते हैं, जो कि बहुत ही आसान तरीका है। साथ में हम कड़ी पत्ता डाल देंगे, सूखी लाल मिर्ची डालेंगे और इसमें एक चीज़ और ऐड करेंगे, भिंडी, जो कि सांभर में बहुत ही कम डाली जाती है, लेकिन भिंडी ज़रूर डालिएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। साथ में मैंने थोड़ा सा अदरक कद्दूकस करके डाल दिया है और मैंने यहाँ पे पाँच भिंडी को इस तरीके से बड़े बड़े पीसेस में कट कर लिया है। आप चाहें तो यहाँ पर जो ड्रम स्टिक होता है, सहजन होता है, वो भी आप ले सकते हैं। और भिंडी को हमें लास्ट में ही डालना है, पहले नहीं डालना है। तो इस तरीके से मसाले के साथ हम इसे भी भून लेंगे। जब भिंडी थोड़े से सॉफ्ट हो जाएगा फिर इसमें हम डाल देंगे मसाले जो हमने बना के तैयार किया था। तो यहाँ पर थोड़ी सी लाल मिर्ची ले रही हूँ, कश्मीरी रेड चिली पाउडर आधी छोटी चम्मच, और जो sambar masala तैयार किया था वो हम ले लेंगे यहाँ पे दो छोटे चम्मच भर के ले लेंगे। और इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और आप लोग से रिक्वेस्ट है कि वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिए। और आप इस वीडियो को दुनिया के कौन से कोने से देख रहे, कौन से सिटी से देख रहे, कौन से गाँव से देख रहे, अपने सिटी अपने शहर का नाम कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, ताकि मुझे भी तो पता चले कि मेरी वीडियो कहाँ तक जाती है और मुझे thank you बोलने का भी मौका मिले। तो यहाँ पर देखिए जो सांभर हमने बना के तैयार किया था उसमें हम डाल देंगे सारे मसाले। मसाले डालने के बाद ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि मसाले ऑलरेडी पके हुए हैं, नहीं तो जल जाएंगे। अब जो हमने तड़का तैयार किया था इसमें डालने के बाद इसे हमें थोड़ी देर पका लेना है, एक उबाल आने तक पका लेना है। जब इसमें एक उबाल आ जाएगा उसके बाद इसमें हम डाल देंगे इमली का रस, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इमली का रस डालेंगे, गुड़ डालेंगे। इमली का रस जितना लिया है उसे दुगना मैंने गुड़ लिया है। तो इमली और गुड़ ज़रूर डालिएगा, चीनी भी डाल सकते हैं, नींबू का रस भी डाल सकते हैं, लेकिन परफेक्ट आपको बाहर वाला जो बाज़ार में मिलता है उस तरीके का टेक्सचर चाहिए तो इमली और गुड़ ज़रूर डालिएगा। तो बढ़िया सा सांभर हमारा तैयार हो गया है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे और ये देखिए हमारा सांभर बहुत ही बढ़िया तैयार हुआ है। और देखिए आपको लग रहा होगा कि ये पतला है, जैसे ही ठंडा होगा ना ये थिक हो जाएगा। आप इसे इडली के साथ खाइए और डोसा के साथ खाइए या फिर उपमा के साथ खाइए, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बन के तैयार हुआ है। और देखिए ज़्यादा सांभर गाढ़ा अच्छा नहीं लगता है, थोड़ा सा इस तरीके से रहे, थोड़ी सी सब्जियों की बाइट आए तो ही ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर आपको इस तरीके से सांभर पसंद है तो ज़रूर बनाइएगा, नहीं तो जिस तरीके से सांभर आपको साबुत सब्जियां चाहिए वैसे भी रेसिपी मैंने पोस्ट की है मेरे चैनल पर जाइए आपको मिल जाएगी। और इस वीडियो को आप फेसबुक से देख रहे हो तो, तो पेज को फॉलो ज़रूर करिएगा। मैं आपसे फिर मिलूंगी, बाय बाय।